आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel Maha Adhyayan में। वीडियो को लाइक करें और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर दें। आज हम करने जा रहे हैं हमारी सिक्स स्टैंडर्ड की सोशल साइंस की वर्कशीट जो हमारे अवपास से है, और ये वही वर्कशीट या वही पार्ट है जो हम पिछली बार भी कर रहे थे। वर्कशीट 19 में हमें इसी पार्ट को पढ़ा था और आज हम Worksheet20 में इसी के बारे में और बातें करेंगे। आज तारीख है 7 दिसंबर और आज हमारे पार्ट का नाम वही है, न्यू क्वेश्चंस एंड आइडियाज़। और आज हम स्पेशली उपनिषद के बारे में बात करेंगे। मैंने आपको पिछली वर्कशीट के वक्त बोला था कि इस संदर्भ में हम महात्मा बुद्ध के बारे में जैसे पढ़ रहे हैं वैसे ही आगे कुछ और जानकारियाँ भी इकट्ठी करेंगे और आज हम उपनिषदों के बारे में जानेंगे। सामने एक बहुत ही सुंदर सा चित्र दिया हुआ है, अगर आप देखेंगे तो बहुत ही आसानी से समझ सकते हैं कि ये गुरु यानी कि एक टीचर हैं और उनके आसपास उनके शिष्य प्यूपिल्स हैं। और हम देखकर ही समझ सकते हैं कि यहाँ पे क्वेश्चंस और आइडियाज़ पर शायद कुछ बातें हो रही हैं। बढ़ते हैं आगे की तरफ। सबसे पहले दिया गया है उपनिषद, जिसका मतलब होता है, अगर इसका शब्द का मतलब पूछें, लिटरली मीन्स पूछ रहे हैं आपसे, तो आप बताएंगे कि इसका मतलब होता है अप्रोचिंग एंड सिटिंग नियर। किसके नियर बैठने की बात हो रही है? तो ये बात हो रही है अपने टीचर के पास बैठने की या अपने गुरु के पास बैठने की, क्योंकि उनके पास बैठकर हम सीखते हैं, प्रश्न पूछते हैं और नई बातों को जानते हैं, और जब वो हमें कुछ सिखा रहे होते हैं तो हम उसे ध्यान से सुनते हैं। The text contains contain conversation between teachers and students. Often ideas were presented through simple dialogue. इनकी खास बात ये थी कि जो भी बातें लिखी होती थी, जैसे आपको कोई बात समझ में नहीं आती, आप अपने टीचर से पूछते हैं और वो उसे आसान तरीके से आपको समझाते हैं, बस वही। तो अगर आपसे उपनिषद का मीन पूछा जाए, वर्ड, वर्ड का मीन क्या है, तो आप बताएंगे अप्रोचिंग एंड सिटिंग नियर। लेकिन आपसे पूछा जाए कि उपनिषद के अंदर क्या है, तो आप बताएंगे the text contain conversation between teachers and students. इसी टाइम पीरियड में, और शायद इस टाइम पीरियड से और थोड़ा पहले, around the time that the Buddha was teaching and perhaps a little earlier, जिस वक्त बुद्ध मौजूद थे, महात्मा बुद्ध मौजूद थे, उससे कुछ और पहले महात्मा बुद्धा की तरह ही कुछ दूसरे थिंकर्स थे जो उसी तरह के सवाल सोच रहे थे जो महात्मा बुद्ध जिन सवालों की वजह से घर से जवाब खोजने निकल गए।
मतलब आंसर्स को ढूंढना चाहते थे या ये कहें कि वो नॉलेज को गेन करना चाहते थे। इसी तरीके से और भी थिंकर्स थे जो लगातार ये जानना चाहते थे और ढूंढ रहे थे, try to find answer to difficult questions. और वो क्वेश्चन कौन से थे जिनको वो ढूंढ रहे थे, जिनके आंसर वो जानना चाहते थे कि क्या मृत्यु के बाद भी जीवन है और है तो वो क्या है। तो दूसरे कुछ ऐसे थे जो ये जानना चाहते थे कि जो भी सेक्रीफाइसेस किए जाते हैं, यज्ञ आदि किए जाते हैं, वो क्यों किए जाते हैं, उससे क्या होगा। कुछ के पास ये सवाल थे तो कुछ के पास जवाब भी थे, और उन जवाबों में कुछ का ये मानना था, थिंकर्स का ये मानना था कि डेफिनेटली यूनिवर्स में कुछ तो ऐसा है जो परमानेंट है और ये परमानेंट आफ्टर डेथ भी रहता है, डेथ होने से वो खत्म नहीं होता और ये चीज़ जो डेथ के बाद भी बची रहती है, they describe this as the आत्मा और इंडिविजुअल सोल। जो हमारे, हम कहते हैं ना आत्मा, ये सोल है, इंडिविजुअल सोल, हर एक की आत्मा है। और उनका ये मानना था कि ये जो सोल है ये और ब्रह्म, ब्रह्म मतलब ईश्वर, ब्रह्म और ईश्वर, यूनिवर्सल सोल, ये एक ही हैं, इनको अलग नहीं किया जा सकता। यानी कि मृत्यु के बाद हमारी आत्मा ईश्वर में लीन हो जाती है और वो ब्रह्म के साथ, ईश्वर के साथ एक हो जाती है। यानी कि हम ईश्वर का हिस्सा हैं और वापस ईश्वर में मिल जाते हैं। They believe that ultimately both the Atma and Brahma were one, वही जो मैंने आपको बताया। मोस्ट उपनिषदिक थिंकर्स, ज़्यादातर जो उपनिषद विचारक थे, उपनिषदों वाले विचारक थे, उनमें से ज़्यादातर ब्राह्मण और राजा थे। लेकिन इसके अलावा और ख़ास बात अगर हम देखें, occasionally there is mention of women thinkers. तो ऐसा है कि सिर्फ पुरुष ही नहीं, स्त्रियां भी थीं जो थिंकर्स थीं, यानी कि जिनके पास बहुत सारी नॉलेज थी। और उनमें से एक इम्पोर्टेंट नाम है गार्गी का। माना जाता है गार्गी इतनी बड़ी विदुषी या इतनी बड़ी थिंकर थी कि बड़े से बड़े विद्वान को वो शास्त्रार्थ में परास्त कर सकती थी। ये हिंदी के शब्द हैं, इंग्लिश में अगर हम कहें तो वो अपनी नॉलेज से किसी के भी क्वेश्चन को आंसर कर सकती थी और उनके क्वेश्चन की जब बारी आती थी तो सामने वाले दुविधा में पड़ जाते थे, वो ट्रबल में आ जाते थे कि अब इसका आंसर हम क्या दें। इतनी बड़ी थिंकर थी वो। Who was famous for her learning and participated in debates held in royal courts. Royal courts का क्या मतलब है? यहाँ पे लिखा है कि गार्गी पार्टिसिपेट करती थी डिबेट्स में, और ये डिबेट्स नॉलेज पर ही की जाती थी। जिस तरीके के थिंकर्स क्वेश्चंस हैं इनके, उन पर ही ये डिबेट्स होती थी, और रॉयल कोर्ट्स मतलब राजाओं के दरबार में होती थी, उनमें वो पार्टिसिपेट करती थी। जिस तरह स्त्रियों की संख्या हमें बहुत कम दिखाई देती है, उसी तरह पुअर पीपल्स की बात करें तो वो भी हमें ना की बराबर ही दिखाई देते हैं। जैसे यहाँ पर लिखा था ना, ब्राह्मण्स और राजा थे जो उपनिषदों के विचारक थे या उपनिषदों का जिनको ज्ञान था, लेकिन ऐसा नहीं है कि पुअर पीपल नहीं थे, वो कभी-कभी हमें कहीं-कहीं पर दिखाई दे, दे देते हैं, इसलिए rarely took part in these discussion, we may find some exceptions too. तो इसके कुछ एक्सेप्शंस भी हैं जो शायद हम अगली वर्कशीट में पढ़ेंगे। फिलहाल हमने जो सीखा उसके बारे में देखते हैं और एक बार प्रैक्टिस कर लेते हैं। सबसे पहल-, पहले हमसे पूछा गया है meaning of the word Upanishad. तो मैंने आपको बताया अगर उपनिषद का मीनिंग पूछा जाए तो आप बताएंगे वर्ड का मीनिंग जो है literally means approaching and sitting near. Then second question, what answer did Upanishadic thinkers want to find. तो वो क्या चीज़ थी, वो थे कई तरह के क्वेश्चन, उनमें से कुछ तो जानना चाहते थे अबाउट लाइफ आफ्टर डेथ, जबकि others wanted to know why sacrifices should be performed, यज्ञ क्यों किए जाते हैं। थर्ड क्वेश्चन की बात करें तो एक वुमेन थिंकर का नाम बताना है हमें, name one women thinker of that time. तो हमने वो नाम अपनी वर्कशीट में पढ़ा है गार्गी का, और हम वही लिख लेते हैं। ये थी हमारी आज की SST की वर्कशीट। मैं उम्मीद करती हूँ Maha Adhyayan की तरफ से मिलने वाली इस वर्कशीट से आपको आपका, अ, पार्ट यानी कि चैप्टर भी आसानी से समझ में आ गया होगा, साथ में आपको होमवर्क करने में भी कुछ आसानी हुई होगी। अगर आप चाहते हैं Maha Adhyayan आपके लिए इसी तरह वीडियोस लाता रहे तो ज़रूरी है कि Maha Adhyayan चैनल चलता रहे, और उसके लिए ज़रूरी होता है कि हमें बराबर लाइक्स और शेयर्स और सब्सक्राइबर्स मिलते रहें। तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिए, हो सके तो शेयर भी ज़रूर कीजिए, और अगर आपने अभी तक अपने Maha Adhyayan चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर दीजिए। आपकी वीडियो के ठीक नीचे रेड कलर से लिखा हुआ है सब्सक्राइब करना, सिर्फ इतना है कि उसे क्लिक कर दीजिए, उसका कलर चेंज हो जाएगा और अब वहाँ लिखा होगा सब्सक्राइब। फिर मिलते हैं ऐसी ही वीडियोस के साथ, तब तक के लिए स्वस्थ रहें, खुश रहें, नमस्कार और धन्यवाद।